आज के वीडियो में ऐसा पाकिस्तानी हम ये बात जानने वाले हैं कि भारत चाइना को इकोनॉमी में क्रॉस कर सकता है या नहीं कर सकता।
बिल्कुल।
आसान
हमारा पर कैपिटा इनकम जो है तीन हज़ार डॉलर तक पहुंचा, चाइना का पर कैपिटा इनकम आज दस हज़ार डॉलर से ऊपर हो गया।
कि क्या भारत चाइना से अमीर हो सकता है
या नहीं हो
लेकिन जो
या नहीं हो
सकता।
इंडिया इंडिया है वो चाइना वाले फैसले कभी नहीं ले सकते।
सकता। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग लशपेश होंगे। Welcome to true reacts.
Welcome to Reacts.
आज हम आपके साथ वीडियो देखने लगे, उस वीडियो में हम लोग तफसील से जानेंगे भारत का असल पोटेंशियल जो है। कहा जाता है कि भारत जो है वो आने वाले वक्त का जो है सबसे बड़ा मायानाज किस्म का होने वाला बहुत बड़ा दिग्गज हो सकता है।
बिल्कुल।
तो उसका क्या स्टेप हो सकते हैं, क्या उसके जो ब्लू प्रिंट है वो हो सकता है कि वो चाइना को भी क्रॉस कर दे, भारत की इकोनॉमी चाइना को भी
दिग्गज
हाँ।
क्रॉस कर दे। जानेंगे आपके साथ मिलकर ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, अगर आप इनको सपोर्ट एंड सब्सक्राइब करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके आप कर सकते हैं वीडियो।
लाजमी कीजिए।
फिर हम करते हैं स्टार्ट।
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 चाइना को इंडिपेंडेंस मेरे ख्याल से रफली at the same time as India मिला था, रफली वर्ल्ड वॉर टू के बाद मिला था।
हम्म, हम्म।
पर जिस तरह की ग्रोथ चाइना ने देखी है स्पेशली एटीज़ और नाइन्टीज़ के बाद, कोई और देश ने नहीं देखी ऐसी ग्रोथ।
हाँ बिल्कुल। और ये एक एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप देखें कि चाइना और जो इंडिया था उनकी जो पर कैपिटा इनकम, हमने उसके बारे में बात करी, वो नाइनटीन एटीज़ तक लगभग एक ही थी।
उस टाइम
उसके बाद आ, हमारी भी इकोनॉमी ने इम्प्रूवमेंट करी, पर हमारा पर कैपिटा इनकम जो है तीन हज़ार डॉलर तक पहुंचा, चाइना का पर कैपिटा इनकम आज दस हज़ार डॉलर से ऊपर हो गया है।
जी
तो इन टर्म्स ऑफ जो बिग गैप जो है इन
इतनी आबादी के इतनी आबादी के बाद भी दस हज़ार डॉलर।
हाँ, पर कैपिटा इनकम स्ट्रेटजी।
हाँ,
पर हमारा पर कैपिटा इनकम जो है तीन हज़ार डॉलर तक पहुंचा, चाइना।
मतलब मैं थोड़ा तस्वीर बता दूं, पर कैपिटा इनकम के आम आदमी की जो एवरेज सैलरी है, कमाई जो है उसकी, सैलरी नहीं मतलब जो कमाई है उसकी,
हाँ आई यस।
उसके बाद आ, हमारी भी इकोनॉमी ने इम्प्रूवमेंट करी, पर हमारा पर कैपिटा इनकम जो है तीन हज़ार डॉलर तक पहुंचा, चाइना का पर कैपिटा इनकम आज दस हज़ार डॉलर से ऊपर हो गया है।
जी जी।
तो इन टर्म्स ऑफ जो बिग गैप जो है इनफैक्ट वो नाइनटीन एटीज़ के बाद नाइनटीन सेवेंटीज़ तक इंडिया और चाइना का जो पर कैपिटा इनकम थी वो लगभग एक ही थी।
ओके, नैरेटिव ये, और ये ऑडियंस को भी अब पता है क्योंकि इतने सारे पॉडकास्ट बना दिए
हम्म। हुआ क्यों ये?
हाँ।
कि चाइना ने मैन्युफैक्चरिंग पर बहुत ज़्यादा फोकस किया था और ये उस नाइनटीन एटीज़ के चेंज की वजह से हुआ था।
हाँ, बिल्कुल।
तो एक और नैरेटिव है कि भारत को अभी एक मैन्युफैक्चरिंग ओरिएंटेड सोसाइटी बनना चाहिए।
हम्म।
पॉलिटिशियंस आकर शो पर भी ये कह रहे हैं, और मेरे ख्याल से जो भारतीय एंटरप्रेन्योर्स मैन्युफैक्चरिंग पर फोकस करे, गवर्नमेंट भी उनकी हेल्प कर रही है। गवर्नमेंट भी ये चाहती है कि ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग के एंटरप्रेन्योर्स निकल के आए।
हम्म।
हम्म।
रघुराम राजन सर आए थे शो पर, उन्होंने कहा कि यार ये मैन्युफैक्चरिंग ना भारत की स्ट्रेंथ नहीं है, हमारी स्ट्रेंथ है सर्विसेज, इसे सर्विसेज बिजनेसेस पर फोकस करने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले तो ये पूछना चाहूँगा कि आपकी राय क्या है इस मैन्युफैक्चरिंग वाले एंगल को लेकर, और दूसरी चीज़ आपको चाइना के बारे में पूछना चाहूँगा कि क्या सीख सकते हैं हम चाइना से भारतीय होने के नाते।
हम्म। राइट। तो एक एक बात है कि आ, हम दोनों चीज़ पर फोकस कर सकते हैं।
<laughs>
एक या मतलब दोनों से नहीं करने की बात है कि थोड़ा मैन्युफैक्चरिंग में करें, थोड़ा सर्विस भी करें। और मैन्युफैक्चरिंग में मुझे सबसे ताजुब बात ये रही है कि अगर आप इंडिया में देखें आज, तो इंडिया में आज आ, कोई 200 बिलियनर हैं। अब बिलियनर लोग वो वो होते हैं जो जिनकी नेटवर्थ एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा हो। दुनिया भर में तीन हज़ार ऐसे बिलियनर हैं। हमारा इसमें तीसरा नंबर आता है।
हम्म।
अमेरिका नंबर वन, चाइना, उसके बाद इंडिया। हाँ, तो हमारी जो इकोनॉमी है फिफ्थ लार्जेस्ट है, पर जो बिलियनर्स हैं हमारे देश में वो अगर हम 200 बिलियनर पर जाएं तो थर्ड लार्जेस्ट है दुनिया भर में।
हम्म, इंटरेस्टिंग है।
सबसे इंपॉर्टेंट बात ये रही है कि पिछले पाँच साल में अगर देखें तो मैक्सिमम नंबर ऑफ बिलियनर्स जो इस कंट्री में आए हैं वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से आए हैं। आज इंडिया में सबसे ज़्यादा बिलियनर्स जो हैं वो मैन्युफैक्चरिंग के हैं। तो इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग की क्षमता है, पर हमने इसका पूरा पोटेंशियल अभी तक एक्सप्लॉइट नहीं किया है। दूसरी बात ये भी है कि सर्विसेज भी हमारी स्ट्रेंथ है, तो हम दोनों इंजन पे फायर कर सकते हैं। एक या दूसरे से फायर करने से कुछ ज़्यादा होगा नहीं।
हम्म।
सरकार का काम ये नहीं है कि हम ये करेंगे वो करेंगे। सरकार का काम है कि जो इकोसिस्टम है वो आप सही क्रिएट करिए, उसके बाद जो जहाँ पर भी एंटरप्रेन्योर को अपॉर्चुनिटी देखे वो जाएगा।
जो भी चाइना में एटीज़ में हुआ, क्या अगले दस सालों में भारत में भी होगा?
हाँ, बहुत मुश्किल बात है, क्योंकि चाइना के बारे में हम ये समझते नहीं हैं दो बात। एक ही जो चाइना को हम सोचते हैं कि वो एक कम्युनिस्ट कंट्री है और चाइना ने जाके जो है उनका जो गवर्नमेंट है उन्होंने ये आ, वो सारा इकोनॉमी कंट्रोल करती है। ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि चाइना ने क्या किया नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ में कि जो आ, उसके पहले नाइनटीन सेवेंटीज़ में चाइना की जो पूरी इकोनॉमी थी वो गवर्नमेंट चलाती थी। चाइना में अगर आपको घर भी खरीदना होता था तो वो आप नहीं खरीद पाते थे। जो प्रॉपर्टी राइट्स कहलाते हैं वो सरकार के पास होती थी, इंडिविजुअल के पास कोई प्रॉपर्टी राइट भी नहीं होती थी। तो वो सब चेंज हुआ चाइना में। तो चाइना में चाइना की सक्सेस स्टोरी रही कि सरकार ने उधर अपना जो बहुत कंट्रोल करती थी, धीरे धीरे चाइना ने उसको कम किया और चाइना ने प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को बहुत ढील दी और ये प्रोसेस जारी रहा सालों तक। अभी एक चाइना में जब से जी जिनपिंग जो उनके लीडर हैं वो इस प्रोसेस को रिवर्स कर रहे हैं और उसके बारे में हम बात करेंगे कि क्यों कर रहे हैं। पर जब तक वो पार में आए थे, चाइना ने उनका जो प्राइवेट सेक्टर था उसको बहुत ढील दी और उसके वजह से वहाँ पर ग्रोथ रेट बहुत हाई रही। पर चाइना ने दो चीज़ करी जो इंडिया कभी नहीं कर पाएगा। एक तो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में चाइना ने दस करोड़ लोग, दस करोड़ लोग जो काम करते थे सरकार के आ, के कंपनीज में, पब्लिक सेक्टर कंपनी जो कहलाते हैं, उन्होंने उनको फायर करा।
दस करोड़ लोगों को फायर किया। और आ, आ, एक साथ नहीं, कोई नाइनटीन नाइन्टीज़ में,
एक साथ।
सरकार ने जो काम
ओके।
पूरे डेकेड में, और उनको बोला कि जाओ जहाँ पर भी तुम्हें काम मिले लो, जिसी भी प्राइवेट सेक्टर में काम मिले लो। और सेकंड चीज़ कि चाइना ने बोला कि हम लोगों को कोई वेलफेयर नहीं देंगे कि अगर आप आ, आपकी आमदनी नहीं हो रही और आपको घर बैठना है घर बैठो, पर आपको जो काम करना है करो।
मर्जी तुम्हें।
तो in a way it was a form of, मैं कहलाता हूँ रूथलेस कैपिटलिज्म। कोई वेलफेयर स्टेट नहीं था जैसे इंडिया में यू नो कुछ मनरेगा है या कुछ और चीज़ दे रहे हैं।
हम्म।
चाइना ने ऐसा कुछ नहीं किया। उन्होंने बोला कि जहाँ नौकरी मिले जाओ। आ, और आ, बहुत इंटरनल माइग्रेशन हुआ आ, चाइना में कि लोग गए इधर उधर गए, आ, जो ईस्टर्न कोस्ट है जहाँ पर आ, निवेश ज़्यादा होता है वहाँ पर गए, एक्सपोर्ट किया, जो किया किया।
मतलब बोला कि यार मेहनत करो, अभी घर पे मत बैठो, आपको कुछ पैसे नहीं मिलने वाले गवर्नमेंट से।
हाँ हाँ एग्जैक्टली।
हम्म।
सरकार आपकी कोई मदद नहीं कर रही, हम इकोसिस्टम क्रिएट कर रहे हैं इधर कि आ, हम रोड बना रहे हैं, ब्रिज बना रहे हैं, पोर्ट बना रहे हैं कि जैसे आप काम कर पाओ, पर सरकार आपको घर बैठे का आ, कोई पैसे नहीं देगी और आपको जो करना है की, कीजिए।
इनिशिएटिव अच्छा।
और जो पब्लिक सेक्टर में इतने सारे लोग काम कर रहे थे और कुछ ज़्यादा पैसे नहीं बन रहा था, वहाँ पर दस करोड़ लोगों को नाइनटीन नाइन्टीज़ में चाइना ने निकाला। अब ये जो पॉलिसीज़ चाइना ने करी ये हम इंडिया में कभी नहीं कर पाएंगे।
<laughs>
तो इसलिए हमें
ऐसा किया तो वोट ही नहीं पड़ेगा।
ਮੈਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕਦੀ ਇਹ ਇਹ ਕੰਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਹੋਏ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇਣ, ਕਰੋ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ, ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜੋਗੇ ਹੈ ਨਾ।
सरकार कौन चलाए फिर?
ਹਾਂ, ਸਰਕਾਰ ਅੱਗੇ ਕਿਹੜੀ ਚਲਾਉਣ ਦੇ
नहीं, फिर भी बंदे तो चाहिए ना, वो बेशक फॉर्मेलिटी चाहिए तो ना, फेस तो चाहिए।
वही ना, पर ये फैसला इंडिया या पाकिस्तान मेरे ख्याल में वाकई में नहीं ले सकता।
नहीं दे सकता, कभी भी नहीं दे सकता।
चाइना।
वहाँ पर दस करोड़ लोगों को नाइनटीन नाइन्टीज़ में चाइना ने निकाला। अब ये जो पॉलिसीज़ चाइना ने करी ये हम इंडिया में कभी नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमें सोचना कि हम नौ दस ग्यारह परसेंट ग्रोथ ला पाएंगे बहुत ही मुश्किल बात है। हम छः सात परसेंट करेंगे। अब इंडिया में क्या हो गया है कि पिछले तीन चार सालों में, और आपको जानता इसके बारे में शायद आपको मालूम होगा कि मैं चाइना पे काफ़ी बेरिश हो गया हूँ। चाइना की जो चीन की economy थे, ये हमने सब देखा कि इसने आ, कितनी तरक्की करी और इससे हम बहुत प्रभावित थे जब हम बड़े हो रहे थे। पर पिछले पाँच छः सालों में चाइना भी चाइना ने भी काफ़ी गलतियाँ की हैं। एक तो कि जो प्रोसेस मैंने आपको समझाया कि चाइना का जो सरकार है इन्होंने बहुत ढील दी प्राइवेट सेक्टर को। पिछले पाँच छः सालों में चाइना की जो चीन की सरकार है जी जिनपिंग के अंदर, ये वापस ज़्यादा हावी हो रही है, वापस ज़्यादा कंट्रोल ले रही है, क्योंकि इनको लग रहा है कि जो प्राइवेट सेक्टर की जो कंपनीज़ हैं एक्सेट्रा, ये थोड़े ज़्यादा ही बड़े हो गए हैं और जो हमारी कम्युनिस्ट पार्टी है उसके लिए ये खतरा बन सकते हैं।
हम्म।
तो इसलिए इन प्राइवेट सेक्टर कंपनीज पे चाइना की जो सरकार है ज़्यादा हावी हो गई है। एक तो वो है।
हम्म।
और दूसरी बात चाइना में ये है कि अब जो उनकी पॉपुलेशन है आबादी, वो अब घट रही है।
ग्रोथ रेट कम नहीं हो रही, पॉपुलेशन घट रही है। और तीसरी बात मैं एक चीज़ और कहूँगा कि बहुत कर्जे लिया है और उस कर्जे को अब चुकाने के लिए वो काफ़ी मुश्किल से गुजर रहे हैं। जो उनकी लोकल गवर्नमेंट्स हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट्स जैसे होती है वहाँ पर, उनको बहुत परेशानी हो रही है।
पाकिस्तान तो नहीं जे देना चाइना।
तो ये जो तीन चीज़ें चाइना में हो रही हैं, इसकी वजह से चाइना का जो ग्रोथ रेट है वो बहुत घट चुका है। और मुझे लगता है कि अगले दस साल में जो चाइना की एवरेज ग्रोथ रेट रहेगी वो सिर्फ दो या तीन परसेंट रहेगी। तो अब देखिए ये इंडिया के लिए कितना बड़ा अपॉर्चुनिटी है, पर हमें इसका राइट लेसन लर्न करना चाहिए। तो हमें जो चाइना ने पिछले चालीस साल में किया उससे हमें कुछ लेसन्स लर्न करने चाहिए कि हम कैसे फॉरेन इन्वेस्टमेंट और लाएं, कैसे पॉलिसीज़ ऐसी करें कि कोई ज़्यादा परेशानी ना हो आ, निव, आ, कोई आ, निवेश के लिए। वो सब हमें चाइना से अभी सीखना चाहिए।
विराट कोहली प्रॉब्लम कि इतने सेंचुरी स्कोर कर लिए कि अब प्रेशर फील होता है आगे सेंचुरी स्कोर करने की, एजिंग भी हो रही है।
और एजिंग भी हो गई है। एग्जैक्टली।
<laughs>
<laughs>
आप चाइना की ग्रोथ से, से भारत क्या सीख सकता है, पाकिस्तान क्या सीख सकता है, हम अपने इंडिविजुअल लाइफ में क्या सीखते हैं, एक कुलिया तो मुझे तो एक ही समझ में आया, सिंपल सा बताऊँ।
कि जो खराब हो उसको।
नहीं नहीं ख़राब नहीं, कि जहाँ एक से ज़्यादा बंदे काम करते हैं वहाँ अगले बंदे को उसकी मर्ज़ी के मुताबिक काम करने देना चाहिए। अगर उसको कंट्रोल करके रखेंगे, जैसे कि सरकार ने जो है इंडिया में भी किया, पाकिस्तान में भी चीज़ें रही पहले और चाइना में भी, कि जो प्राइवेट सेक्टर है उसको अपने कंट्रोल में रखना। प्राइवेट सेक्टर ही असल है ना, जो अपना दिमाग लगाएंगे। अब सरकार कहाँ कहाँ दिमाग लगाएगी? सरकार अगर दस हज़ार, हाँ अगर दस हज़ार बंदे उन्होंने गवर्नमेंट में हायर किए हुए हैं, वो बहुत सारे सैलरी लेते हैं, तो दस हज़ार बंदे कितना काम करेंगे, कितने पोटेंशियल पे करेंगे?
मतलब कि हमारे मुताबिक करो।
अगर फुलेस्ट पे भी करे, हैवी लेवल पे जाके करे, तो उसके बाद जाके जो उनका जब स्टॉप लग जाएगा वहाँ पे, उससे आगे वो नहीं कर पाएंगे। ज़ाहिर है इंसानी लिमिटेशन तो है ना, ये तो नहीं है कि वो चौबीस घंटे काम करे और चौबीस घंटे से आगे जब वो पूरे हो जाए चौबीस घंटे तो वो पच्चीसवां घंटा ईजाद करके फिर उसमें भी करे, नहीं कर सकता।
हम्म।
फिर और टीम चाहिए, और बंदे चाहिए, और दिमाग चाहिए।
सही बात।
तो अगर यही लोग सारा संभालेंगे तो एक टाइम पे आके लिमिट रुक जाएगी। और यहाँ तो वैसे ही सरकारों में ऐसा होता है कि वो ईमानदारी से काम तो होता ही नहीं है, अपनी मर्जी से कर रहे होते हैं। तो वहाँ पे तो ग्रोथ वैसी ही रुक जानी है। आबादी इतनी बड़ी है, दिमाग इतने ज़्यादा है, इस्तेमाल कुछ दिमाग करने ग्रोथ नहीं होगी। जब उन्होंने आज़ाद किया उनको कि हाँ तुम लोग अपना दिमाग इस्तेमाल करो, जहाँ हमारी सपोर्ट चाहिए होगी हम तुम्हें अपना इंसेंटिव देंगे, अपनी जो भी हम तुम्हारे लिए कर सकते हैं हम करेंगे वक्त के हिसाब से। तो जैसे ही इंडिया ने भी ये किया, चाइना ने भी ये किया, तो उनकी स्पीड बढ़ गई। नाइन्टीज़ के बाद इंडिया ने भी तो यही किया था ना, मनमोहन सिंह की जो सरकार थी, जो ये कांग्रेस की थी, कि इन्होंने जो प्राइवेट सेक्टर था इन्होंने वो चीज़ें छोड़ी। पहले ये डिसाइड करते थे सरकार सारी चीज़ें, प्राइसेस हर चीज़ की, गंदम की, खाने पीने की, दवाइयों की, हर चीज़ की।
हम्म। हम्म।
फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि मार्केट डिसाइड करेगी, मार्केट ऊपर जा रही है, प्राइस बढ़ेगी, डिमांड कम है। जो एक डिमांड का रूल है
हम्म।
हाँ हाँ।
कि अगर डिमांड ज़्यादा है, और जो भी इसका एक रूल होता है वो वाला, मुझे भी मतलब क्या है वो रूल है, जब डिमांड ज़्यादा होती है और चीज़ कम होती है तो प्राइस बढ़ जाती है, और जब डिमांड कम हो जाती है चीज़ बढ़ जाती है, प्राइस कम हो जाती है।
प्राइस ऊपर जाती है। हाँ। हम्म।
तो जब इन्होंने ये आज़ादी दी इस तरह से, तो वो चीज़ें हो गई ग्रो, मतलब कि सबका माइंड इस्तेमाल हुआ। अगर भारत में एक सौ इकतालीस करोड़ की आबादी है, यानी कि एक सौ इकतालीस करोड़ दिमाग हैं उनमें से अगर बड़े जो एडल्ट दिमाग हैं, जो दिमाग लगाते हैं, जो काम करते हैं, वो अगर हम पचास करोड़ भी लगा लें, सत्तर करोड़ भी लगा लें, तो वो जब अपना दिमाग इस्तेमाल करेंगे वो ज़्यादा एफिशिएंट होगा कंट्री की economy के लिए, या फिर जो एक लाख या जो दस लाख लोग दिमाग इस्तेमाल कर रहे हैं, कितना फ़र्क होगा?
हम्म। हम्म।
तो यही फ़र्क है कि उनको आज़ादी दी जाए, उनको बोला जाए कि हाँ आओ हमने तुम्हारे लिए ये अपॉर्चुनिटी निकाली है, करना जिसने
सही बात है सरकार जब
हम्म।
करना है करे, अपनी मर्ज़ी से करे, नए राह नई राहें निकालो, नए रास्ते निकालो।
लेकिन उससे कोई नुकसान ना हो उस बंदे को जो
नुकसान तो होगा स्टार्टिंग में, ज़ाहिर है लोग अपना पैसा लगाएंगे उसमें।
नहीं नहीं गवर्नमेंट को उस चीज़ से नुकसान ना हो फिर।
हाँ सरकार को ज़ाहिर है कि उनका जो सिस्टम है वो डैमेज ना हो।
इसी वजह से सरकार करती है कि हम बचे हमें वोट दें
हाँ।
हाँ
लोग लोगों को अगर कह देंगे कि भाई आप डिसाइड करो तो फिर दूसरे कैसे राजी होंगे वो अपनी मन मर्जी करेंगे। अब जो किसान है उसको कह दे कि सरकार के तुम अपनी रेट से बेचो इसीलिए तो लड़ाइयाँ होती हैं।
मार्केट के रेट के हिसाब से।
मार्क हाँ।
आप बेचो ये सर इंडिया में कितनी दफ़ा ये जो है ना किसानों का रौला बना इसी वजह से बना है कि सरकार कुछ और तय करती है किसान कहते हैं हमें ये नहीं चाहिए हमें ये चाहिए तो इसीलिए रौला बनता है।
हम्म। हाँ जो असल टॉपिक है ना कि भारत कैसे रिच हो सकता है या कोई भी कंट्री कैसे रिच हो सकता है, असल तो वैसे टॉपिक यही था कि भारत चाइना से कैसे रिच हो सकता है।
हाँ।
उसका असूल यही है कि उनको आज़ादी दी जाए, उनको पूरी खुली छूट दी जाए, सबका दिमाग इस्तेमाल किया जाए, सबके दिमाग की एफिशिएंसी को फुलेस्ट पे लेके जाके ऐसे सिस्टम बनाया जाए कि वो सारे इस्तेमाल कर सके।
हम्म।
उतनी ज़्यादा रास्ते खुलेंगे गेमिंग से, यूट्यूब से, इधर से इधर से करते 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 कितने रास्ते खुल लेंगे।
हाँ।
और अगर दिमाग सरकार इस्तेमाल करेगी, सरकार में बूढ़े लोग बैठे उनको लगेगा कि यार गेमिंग तो फजूल है, नहीं करनी चाहिए, चलो जी इस पर कोई ध्यान नहीं देते। और अगर आवाम को देंगे तो वो खुद एक इंडस्ट्री बना लेगी, सरकार बोलेगी अच्छा यहाँ पे भी लगा सकते हैं, इनके लिए भी हम सहूलतें पैदा कर सकते हैं।
पूरा
ये मैंने एक एग्जाम्पल दी है। तो इस तरह बड़ा फ़र्क पड़ता है। गेमिंग इंडस्ट्री इंडिया में और पूरी दुनिया में बहुत बड़ी इंडस्ट्री है।
हम्म।
ये एक एग्जाम्पल है कि ये उस चीज़ का एग्जाम्पल है जो प्राइवेट सेक्टर में अपना दिमाग इस्तेमाल किया तो वो लोग यहाँ तक पहुँच सके, तो उससे एक बड़ी इंडस्ट्री खड़ी होगी।
सही बात।
सरकार की तो सोच में भी नहीं होगा कि ये इंडस्ट्री बन सकती है, सरकार तो इतनी पहुँच ही नहीं सकती जहाँ प्राइवेट सेक्टर पहुँच सकता है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर अपना मुफाद देखता है, सरकार देखती है कि यार पैसा आ रहा है ठीक है, हम अपना दिमाग क्यों लगाएं।
आ, तुम ही अपना दिमाग ला लेना।
माइंडसेट का फ़र्क है ना, माइंडसेट का बड़ा फ़र्क है।
हाँ जी mind is very heavy efficiency.
तो जो इन्होंने बात बोली है कि वो वाला काम वैसे यहाँ करना मुश्किल है, क्योंकि जैसे ही जो चाइना वाला काम भारत में अगर होता है तो वो तो वोट बिल्कुल एकदम खाली हो जाएगा, वोट बैंक।
खाली हो जाएगा। दूसरे नंबर पे ये बात है ना कि
Vote bank है रहना ही कुछ नहीं।
हाँ जब उन्होंने कहना है ना कि भाई निकलो सारे अपना
जो
हाँ।
अपना काम खुद करो, जिसने करना है करे, नहीं करना ना करे, वेलफेयर स्टेट नहीं है ये। एक जैसे वो क्या वर्ड, बड़ा अच्छा वर्ड यूज़ किया था उन्होंने, रुथलेस कैपिटलिज्म, कि मतलब बेपरवाह किस्म की पैसा बनाना जिसमें
हम्म।
हम्म।
कोई परवाह नहीं, बस पैसा बनाना है। तो भारत का सारा जो निज़ाम है वो तो चलता ही इस पर रहा है ना, लोगों का माइंड ही इस तरह बना कि यार वेलफेयर स्टेट है, ये हमारा फ़ायदा करेगा तो हम इसको बदले में वोट देंगे, तो वो तो सारा डिस्टर्ब हो जाएगा।
हाँ।
ये नहीं कर सकते।
लेकिन ये है ना कि पाकिस्तान और चाइना अ, पाकिस्तान और इंडिया के अंदर ये सिस्टम तो है ना कि करप्शन वगैरह ये वो तो यहाँ पे कोई चीज़ उस तरह अ, चाइना में नहीं यार वहाँ पे उ- इस इस लेवल पे तो नहीं
नहीं करप्शन तो चाइना में भी है।
है वहाँ पे भी है।
है।
क्यों नहीं है?
इस लेवल पे नहीं है होगी लेकिन वहाँ पे अगर कोई पकड़ा जाता है या कोई इस तरह होता है तो उसको वैसे ही वो लटका दिया जाता है।
इधर तो यार इधर तो फिर इतने इतने ढिड कड्ढे हैं करप्शन से।
तो बंदे के माइंड में कहाँ से आना है कि उसने ये काम करना है जब उसको पता होना कि अगर ये मैं पकड़ा गया तो मेरे आगे फिर मौत ही है।
तो वो क्यों का, ये काम करेगा जब इतनी सख्त सज़ा दी जाएगी। बस सज़ा तो नहीं है, ये तो हाईएस्ट सज़ा है अगर देखा जाए तो, अखलाकी तौर पर भी और वैसे भी। तो मेरे ख्याल से वो उनका तरीक़ेकार ज़्यादा कामयाब इस सेंस में है, अखलाकी तौर पर बेशक वो सही नहीं है, लेकिन अपने मुल्क के लिए लेके या अपनी economy को लेके या अपनी जो भी उनका एक सिस्टम है उसको लेके उनको बड़ा सपोर्ट किया उन्होंने।
हम्म।
जिस तरह आम रूटीन में होता है जो करप्शन वगैरह होती हैं वो नहीं होती है वहाँ पे, जिस तरह इन दो देशों में होती हैं उसकी बात कर रहा हूँ।
तो बिल्कुल ये हम लोगों का ओपिनियन था, आप लोगों ने अपना ओपिनियन कमेंट्स में लाजमी बताना है। इस वाले वीडियो में इतना ही, मिलेंगे फिर हम आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।
तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।